आखे लाल होना एक बहुत ही आम समस्या है, अधिकतर लोगों को जीवन में कभी न कभी इस समस्या का सामना करना पड़ता है। इसके कई कारण हैं, जो मामूली से लेकर गंभीर हो सकते हैं। अधिकतर मामलों में साफ सफाय और स्वस्थ यजीवन शेली अपना कर इस समस्या से बचा जा सकता है। लेकिन अगर यह समस्या कई दिनों तक बनी रहे तो उपचार कराना जरूरी हो जाता है, नहीं तो आखों को स्थाय रूप से नुकसान पहुंच सकता है। हेलो दोस्तों, डिव्ज आई के में आपका स्वागत है, तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आखों के लाल होने की समस्या को रेड आई या बलड शॉट साइस भी कहते हैं, इसमें आख का सफेद भाग लाल हो जाता है। ये तब होता है जब आख के सफेद भाग की महीन रक नलिकाए फैल जाती है और उनमें सूजन आ जाती है। आखों में किसी बाहरी पदार्त के चले जाने या कोई संक्रमन होने से आखे लाल हो जाती हैं, ये समस्या एक या दोनों आखों में हो सकती है। इसमें आखे लाल होने के अलावा जलन, चुभन, खुजरी चलना, ड्राइनेस, दर्ध होना, आखों से पानी आना, प्रकाश के प्रती समवेदन शीलता और नजरे धुंधली होना जैसे लक्षन भी दिखाए दे सकते हैं। कुछ मामलों में केवल आखे लाल हो जाती हैं और कोई दूसरे लक्षन नहीं दिखाए देते हैं। चलिए दोस्तों अब देखते ही की आख लाल क्यू होती है और इसके क्या कारण है जिसे आख हमारी लाल हो जाती है। यह आखों के सफेद भाग की महीन रख्थ वहिकाओं के फैलने के कारण हो सकता है। यह महीन रख्थ नलिकाए जिसमें से अधिक तर दिखाए नहीं देती हैं, सूज जाती हैं। इसके निम्न कारण हो सकते हैं जैसे की अलजी, आखों की थकान, वायू प्रदूशन, भूल मिठ्थी, रसायनों का अत्यधिक एक्स्पोजर, सूरज के प्रकाश का अत्यधिक एक्स्पोजर, लंबे समय तक कांटेक्ट लेंस लगाए रखना, आखों का संक्रमन जैसे आखों की गंभीर समस्याएं जैसे ग्लुकोमा, आखों में चोट लग जाना, कार्नियल अलसर, खाल में हुई आखों की सरजरी जैसे लेसिक कॉस्मेटिक सरजरी आदी, अस्वस्थ्य जीवन शैली के कारण भी यह समस्या हो सकती है जैसे अत्यधिक धुम्रपान या जैसे की लालपन की समस्या एक सप्ताह से अधिक समय तक रहे, प्रकाश के प्रती अति समवेदन शीलता विक्सित हो जाए, एक या दोनों आखों से दिस्चाज निकलने लगे, धुन्धला दिखाए दे, आखों में तेज दर्द होना, दोस्तों अब हम देखते हैं की आख आखों को ठीक कैसे करे, उसका उपचार क्या है? तो देखिए आपकी डाइग्नोसिस के बाद ही पता चलेगा की आखों के लाल होने के कारण क्या है? इसके आधार पर ही उपचार के विकल्ट चुने जाते हैं. डॉक्टर के पास जाने से पहले आप कुछ धरेलू उपाए भी कर सकते हैं. जैसे की एक तौवल को कुन-कुने पानी में भिगोए और उसे निचोड़ ले. आखे काफी समवेदन शील होती हैं, इसलिए तापमान सामान्य रखें. 10-15 मिनित के लिए तौवल को अपनी आखों पर रखें. गर्मी से रक्त का संचार चालू हो जाएगा इससे सूजन और खुजली से आपको आराम मिलेगा. अगर वाम कंप्रेस से समस्या दूर नहीं हो रही तो आप कूल कंप्रेस को आजमा सकते हैं. थंडे पानी में तौवल को डुबोए और निचोड़ ले. ध्यान रखें. पानी अधिक थंडा ना हो, नहीं तो समस्या कम ह होने की बजाए बढ़ जाएगी. इससे थोड़े समय के लिए लक्षनों में आराम मिल जाएगा. अगर आप लंबे समय से आखें लाल होने की समस्या से जूज रहे हैं और कांटेक्ट लेंस लगाते हैं तो इनके इस्तिमाल करना बंद कर दे. किसी अच्छे नेत्र रोग विशेशग्य को दिखाने के बाद ही इनका इस्तिमाल दोबारा शुरू करें. अगर अलजी के कारण यह समस्या हो रही है तो एंटी हिस्टामिन या कार्टिसोन आई ड्रॉप्स और आई जेल दिया जाएगा. बैक्टीरिया का संक्रमन कंजेक्टिवाइटिस होने पर एं अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए हम मिलते हैं आपको दूसरे वीडियो में.